आप सब ठीक होगे। Most welcome to Mukesh Mehta Anand Academy channel पर आपका। हाँ, आप देखिए, आपने थंबनेल से चेक कर लिया होगा, पैसेज फॉर कंप्रीहेंशन बहुत ही अच्छा टॉपिक है। ये मोस्टली स्टूडेंट्स जो है एग्ज़ाम में अच्छा नहीं कर पाते, तो बहुत अच्छा वे बताया गया है यहाँ पर। हाँ, 10th के स्टूडेंट्स खासकर देखें। हाँ जी, लेसन फर्स्ट है, A Letter to God lesson में से है। हाँ, प्लीज़ पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक भी कर लें और वीडियो को एंड तक देखें और एंड में बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, कमेंट करके बताएं। हाँ, इससे पहले दो वीडियो और भी हैं Letter to God पे, यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी तो वो देख लीजिए, तभी आपको ये कंप्रीहेंशन समझ आएंगे। हाँ, उसके लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, या फिर इस वीडियो को एंड तक देख लीजिए और उसके लिंक जो है आपको वीडियो के एंड में भी मिल जाएंगे, तो वहां से आप दोबारा देख सकते हो, फिर इस वीडियो को दोबारा देख लीजिए। हाँ, एक आपसे और रिक्वेस्ट है, 10th के स्टूडेंट्स बहुत कम इस वीडियो को देख रहे हैं, तो प्लीज़ सभी देखिए। जो आपके फ्रेंड्स नहीं पढ़ रहे हैं, जहां भी पढ़ते हैं, जिस भी स्कूल में, उन सबको ये वीडियो शेयर करो और उनको इंस्पायर करो कि वो पढ़ें। देखिए, एक वीडियो बनाने में पूरा दिन लग जाता है। मैं जब आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूँ तो मेरा इतना तो फर्ज बनता है कि आपसे ये बात कह पाऊँ कि आप इसको जो है सब्सक्राइब करवाएं चैनल को, अपने फ्रेंड से, अपने रिलेटिव से, अपने फैमिली मेम्बर से। तो जितनी सब्सक्राइब ज़्यादा होंगे तो मेरा मोटिवेशन बनेगा और मैं और इससे अच्छी अच्छी वीडियो आपको दूंगा। हाँ, और आंसर भी आप कमेंट में लिखें, कोई बात नहीं, रॉन्ग होगा, कोई ऐसी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, तो इससे आप सीखोगे। मैं रिप्लाई भी करता हूँ, रिप्लाई में देखा करो, आप अपने, अपने आप को इम्प्रूवमेंट कर सकते हो। चलो करते हैं शुरू, देखिए जरा पैसेज को पहले रीड कर लीजिए। वैसे ये लेसन मैंने रीड करवा रखा है, आप वहां से भी अच्छे से रीड कर सकते हो। हाँ देखिए जी, with a satisfied expression he regarded the field of ripe corn with its flowers. With a set, यानी कि बहुत ही संतुष्टिजनक सामान के साथ थी उसकी फसल, पका हुआ अनाज था, फूलों से लदा हुआ था, draped in a curtain of rain, और वर्षा से भी ढका हुआ था। Draped in a curtain, curtain होता पर्दा, यानी वर्षा की एक बौछार कह लो या पर्दे से ढका हुआ था। But suddenly a strong wind began to blow and along with the rain very large hailstone, और परंतु अचानक ही तेज हवा जो है चलने लगी और उसके साथ ही वर्षा के साथ ही बड़े-बड़े ओले गिरने लगे। बिगेन टू फॉल, और गिरना शुरू हो गए। These truly did resemble new silver coins, और ये सचमुच जो है नए चांदी के सिक्कों की तरह प्रतीत होते थे। मैंने word meaning बताए हुए हैं, जो पहले वाली वीडियोस हैं उसमें आप word meaning देख सकते हो। यहाँ मैं फटाफट बताऊंगा। The boys exposing themselves to the rain, और लड़के जो है दौड़कर जो है वर्षा में चले गए, अपने आप को यानी एक्सपोजिंग मतलब कपड़े वगैरह उतार दिए। Ran out to collect the frozen pearls, और वो बर्फ से जमे हुए यानी मोतियों को इकट्ठा करने लगे, यानी कि फ्रोजन पियर्स का मतलब हेल स्टोन, ओले, ओलों को इकट्ठा करने लगे, पंजाबी में आप बोलते हो गड़े। It's really getting bad now, अब वास्तव में बुरा होने जा रहा था। एक्सप्लेन the man, और आदमी ने वर्णन किया। I hope it pass quickly, मैं उम्मीद करता हूं कि यह जल्दी से निकल जाएगा। It did not pass quickly, यदि यह जल्दी से ना निकला। For an hour the hail rained on the house, और एक घंटा तक ओले यदि घर पर पड़ते रहे। The garden, the hill side, the corn field, on the whole valley. कहता है एक घंटा तक वहां से नहीं निकला और एक घंटा तक ओले पड़ते रहे घर पर, बगीचे, बाग में, पहाड़ी में, हिल साइड पे उसका घर था वहां, अनाज में और पूरे की पूरी घाटी में। Why did Lencho to look satisfied, question है आपके लिए जो अब पूछा गया है इसमें। Why did Lencho look satisfied, Lencho जो है संतुष्ट क्यों दिखाई देता था? हाँ टाइप कर लीजिए आंसर, शाबाश कर लीजिए। हाँ, why did Lencho look satisfied, Lencho जो है संतुष्ट क्यों दिखाई देता था, रीजन बताइए। हाँ लिखिए लिखिए, टाइप करिए, शाबाश। तो देखिए इसका आंसर बताएंगे अभी आपको। हाँ, लेंचो जो है उन्हें असंतुष्ट क्यों दिखाई देता था, संतुष्ट क्यों दिखाई देता था, इसका रीजन आप टाइप कर चुके हो, मैं अभी बताऊंगा आंसर इसका। What happened all at once, और दूसरा क्वेश्चन है फिर तुरंत क्या हुआ। हाँ जी, दोनों के आंसर देखिए। कहता लेंचो लुक सेटिस्फाइड, लेंचो जो है संतुष्ट दिखाई देता था। When he saw the field of, जब उसने, when he saw the field of ripe corn with its flower, Lencho जो है संतुष्ट दिखाई दे रहा था जब उसने पके हुए अनाज के साथ यानी फूलों के साथ पके हुए अनाज को देखा, तो इस तरह संतुष्ट दिखाई दे रहा था। ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, what happened all at once, तुरंत जो है क्या घटना घटी भाई। तो इसका आंसर है सडनली ए स्ट्रॉन्ग, आपने पहले में पढ़ा भी है, suddenly a strong wind began to blow, अचानक जो है एक बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग वाइंड जो है चलने लगी, यानी कि तूफान बहने लगा। स्ट्रॉन्ग वाइंड में तूफान लगा लो, स्टॉर्म भी लिख सकते हो। Began to blow and along with the rain, Very large hailstone began to fall, और इसके साथ ही अलॉन्ग विद द रेन, वर्षा के साथ ही बड़े बड़े ओले जो है गिरने शुरू हो गए। Hailstone began to fall, गिरने शुरू हो गए। समझ गए होगे। हाँ जी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दिख रहा है आपको स्क्रीन पे। What did Lencho hope for? Lencho को क्या उम्मीद थी? हाँ भी बताइए क्या उम्मीद थी लेंचो को? थर्ड क्वेश्चन का आंसर देखिए, थर्ड क्वेश्चन का आंसर क्या उम्मीद थी? He hoped for the hail to stop, उसे उम्मीद थी कि ओले जो है रुक जाएंगे। इस पैरे के अकॉर्डिंग बताना है, इस पैरे में होप उसे गॉड से ना लिख देना, इस होप थी उन्हें ओलों से। He hoped for the hail to stop. हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। What were Lencho's feeling when the hail stopped? कहता है what were Lencho, Lencho की क्या भावना थी, किस तरह की भावना थी जब ओले गिर रहे थे, तो क्या महसूस कर रहा था और वाई क्यों कर रहा था ऐसा महसूस, जो भी महसूस कर रहा था वाई क्यों। तो लिखिए इसका आंसर, टाइप करें, शाबाश, हाँ कर दें, टाइप कर दें। हाँ जी, देखिए इसका answer, Lencho was filled with sadness, Lencho जो है उदासी के साथ भर गया। Because क्यों भर गया भाई, वाई वाला, हाँ वाई भी पूछा है ना, तो वाई का आंसर भी है। तो पहले तो उसकी भावना पूछी है, उसकी भावना क्या है, Lencho was filled with sadness, उदासी से या दुख से भर गया, ये उसकी भावना थी। नेक्स्ट पूछा है भाई क्यों भरी ऐसी दुख की भावना क्यों थी, because the entire crop, या होल क्रॉप भी लिख सकते हो, because the entire crop was destroyed, क्योंकि पूरी की पूरी फसल नष्ट हो गई थी। तो ये था इसका क्वेश्चन। नेक्स्ट देखिए जी आप, हाँ, which word in the passage mean, इस वर्ड का क्या मीनिंग है, ये जो दे रखे हैं दोनों वर्ड, कवर्ड विद, आपने पैरे में पढ़ा है कवर्ड विद, तो देखिए कवर्ड विद का मीनिंग क्या दे रहा है भाई, हाँ जी बताइए, लिखिए, टाइप करें, शाबाश, टाइप कर लें। हाँ क्या मीनिंग दी है कवर्ड का, हाँ जी आपने पैरे में पढ़ा है, बताइए, हाँ टाइप करें, शाबाश, नहीं किया, देखिए फिर आपको बताते हैं जी। हाँ जी, तो इसका मीनिंग है ड्राप्ड, ड्राप्ड मीनिंग क्या है भाई, कवर्ड, नीचे आंसर लिखा है, बताएंगे अभी, कवर्ड, ड्राप्ड। नेक्स्ट वर्ड है, हाँ जी नेक्स्ट वर्ड देखिए, नेक्स्ट वर्ड है टू लुक लाइक, तो टू लुक लाइक का मीनिंग भी बताइए भाई, टू लुक लाइक, हाँ जी तो पैरे में पढ़ा हो तो ध्यान से बता सकते हो। रिजेंबल, रिजेंबल मैंने होता है भाई उसी की तरह दिखाई देना, समान शक्ल, टू लुक लाइक उसी की तरह दिखाई देना। कवर्ड विद होता है ढके होना, ड्रैप्ड मीने भी ढके होना, तो यानी कि वो चांदी के सिक्कों की तरह दिखाई दे रहे थे जो गिर रही थी, हेल स्टोन, ठीक है जी। तो hail stone resembles a silver coin, ठीक है, इसलिए रिजेंबल आना था, लुक लाइक आंसर। देखिए नीचे मैंने लिखे आंसर जी, हाँ ये आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, इनके आंसर जो है लिख सकते हो। हाँ जी, वर्कशीट फर्स्ट है, इसके आंसर लिख सकते हो आप। हाँ, कवर्ड विद ड्रैप्ड और टू लुक लाइक रिजेंबल, कर लिए होंगे नोट। हाँ, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बाद में आंसर चेक कर लेना, ठीक है जी। हाँ जी, अगला पैरा पढ़िए फटाफट। कहता ऑल थ्रोज दी नाइट, पूरी रात्रि। The night Lencho thought only of his one hope, Lencho जो है अपनी एक ही उम्मीद के बारे में सोचता रहा, द हेल्प ऑफ गॉड, और वो उम्मीद क्या थी, भगवान से सहायता। Whose eyes as he had been instructed, जो उसने अपनी, अ, उनकी आंखों से था जो उसने सीखा था। सीज कि क्या, हुज आईज, उसकी आंखें देखती रहती हैं, सीज एवरीथिंग, प्रत्येक चीज को, उसकी आंखें किसकी, गॉड की। Even what is deep in one conscience, चाहे उसकी प्रत्येक उसके दिल में ही कोई बात क्यों ना हो, कॉन्शियस में क्यों, दिल में क्यों ना हो। Lencho was an ox of a man, Lencho जो है एक, एक बैल की तरह काम करने वाला है। ऑक्स ऑफ ए मैन का मतलब है बैल की तरह काम करने वाला, hard working person. Working like an animal in the field, जैसे कि एक एनिमल खेत में काम करता है। But still he know how to write, परंतु वह जानता था कि कैसे, फिर भी कैसे लिखा जाता है। स्टिल टू ही, उसे लिखना फिर भी आता था, यानी कि काम भी करता था खेत में, फिर भी वो पढ़ा लिखा था या लिख लेता था। द फॉलोइंग संडे, आने वाले रविवार, यानी फॉलोइंग यानी नेक्स्ट संडे, यानी आने वाला Sunday. At day break, day break का मतलब होता है दिन का निकलना, सुबह होना। He began to write a letter, उसने दिन निकलते ही पत्र लिखना शुरू कर दिया। Which he himself would carry to town, जिसे वह स्वयं जो है नगर ले जाना चाहता था। And place in the mail, और मेल करना चाहता था। It was nothing less than a letter to God, यह भगवान को लिखे पत्र के अलावा और कुछ नहीं था। क्वेश्चन देखिए जो आई, what did Lencho think all through the night, Lencho जो है पूरी रात क्या सोचता रहा। पहली लाइन में ही है इसका आंसर, क्या सोचता रहा भाई, वन होप। तो इसका आंसर किस तरह से लिखा जाएगा वो देखिए। देखिए लेंचो की जगह आप ही लिख सकते हो या लेंचो लिख दो, और जो ये क्वेश्चन से बनता है आंसर, देखिए जी डिड है ना, तो अब ये डिड तो लगेगा नहीं, हमने आंसर बनाना है तो उसमें जो है पास्ट इंडेफिनिट में आप टेंस कर चुके हो, उसमें वर्ब की सेकंड फॉर्म आएगी, तो सिंपल सेंटेंस में तो थिंक की सेकंड क्या होगी भाई, थॉट हो जाएगी बस। Thought of his only hope, एक ही होप, कौन सी hope, which was the help of God, इस तरह लिखा जाएगा। वन होप लिख के ना छोड़ देना, which was the help of God, ये लिखना पड़ेगा, तब आपको आंसर के मार्क्स मिलेंगे। हाँ जी, नेक्स्ट है why Did he pin his hope on God alone, केवल उसे भगवान से ही उम्मीद क्यों थी? बिकॉज क्यों थी भाई? इसका आंसर देखिए, because he thought God sees everything, क्योंकि उस वह सोचता है कि भगवान प्रत्येक चीज को देखता है, इवन इन वंस हार्ट, प्रत्येक के दिल में भी देख लेता है वो, यहाँ तक कि प्रत्येक के दिल में भी देख लेता है, प्रत्येक चीज को देखता है और प्रत्येक के दिल में भी। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है, why was he been called an ox of man. हाँ लिखिए इसका आंसर, पहले में आप लिख चुके हो, टाइप करें शाबाश। तो इसका आंसर है, हाँ जी कर लिया होगा type, because he worked like an animal in his field, क्योंकि वह जो है खेत में काम कर चुका था। हाँ, because he worked like an animal in his field, क्योंकि वो खेत में जो है एक जानवर की तरह काम करता था, मतलब बहुत मेहनत करता था। तो आप जो है ना वीडियो को पॉज करके लिख लिया करो, यानी पॉज मतलब रोक लिया करो, स्टॉप कर लिया करो, उसके बाद टाइप कर लिया करो, फिर अपना आंसर देखा करो, मैच किया करो कि सही है। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which word in the passage mean the same as. हाँ, आपने फोर्थ क्वेश्चन में इन वर्ड्स के मीनिंग बताने हैं। ये टू वर्ड्स हैं, एक तो है an inner sense of right and wrong, an inner sense of right and wrong. हाँ जी, बता सकते हो क्या होंगे? हाँ, an inner thought of right and so, हाँ जी क्या होगा इसका? कॉन्शियस, ठीक है, इसका मतलब हार्ट होता है, मतलब ठीक है, heart, conscious, inner thought, conscious आएगा इसका, हार्ट मीन्स दिल में था उसका। हाँ, नेक्स्ट वर्ड है टॉट। टॉट में नहीं क्या होता है? टीच, टॉट, सिखाना। तो क्या होगा अभी इसमें, क्या वर्ड यूज होगा? पैरे में पढ़ो सारा, दो टाइप करो शाबाश। Hindi मीनिंग बता दिया मैंने। अरे इंस्ट्रक्ट, इंस्ट्रक्ट मैंने क्या होता है भाई? हाँ जी, इंस्ट्रक्ट मीन क्या होता है? हाँ जी बोलिए, इंस्ट्रक्ट मीन क्या होता है जी? सिखाना ही तो होता है, तो इंस्ट्रक्ट आएगा इसका, ठीक है जी। चलिए जी आगे, तो ये देख सकते हो आप इसका answer an inner sense of right wrong का है कॉन्शियंस, और टॉट का है इंस्ट्रक्ट। स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फिर नोट कर लेना आंसर, समझ गए होगे आप। हाँ जी, टाइप करें आंसर जरूर दिया करें, कमेंट, जितना आप कमेंट करोगे उतना आपको ज़्यादा सीखोगे। हाँ देखिए पैरा अगला, गॉड थर्ड, थर्ड पैरा है लास्ट। हाँ, जिनको आंसर आते हैं चाहे क्वेश्चन पढ़ के आंसर लिख दीजिए इनके, शाबाश लिख दीजिए, हाँ टाइप कर दीजिए, very good. God he wrote, भगवान उसने लिखा, भगवान if you don't help me, यदि आपने मेरी सहायता नहीं की, my family and I will go hungry this year, मैं और मेरा परिवार जो है इस साल भूखा मरेंगे। I need a hundred peso, peso वहाँ की करेंसी है, हमें जो है सौ पैसों की आवश्यकता in order to sow my field, मेरे खेतों को दोबारा बोने के लिए, and to live until the crop comes, और फ-, अगली फसल आने तक। बिकॉज द हेल स्टॉर्म, क्योंकि ओलों ने जो है आगे मीनिंग उसने बताया नहीं, नष्ट हो गया। ही रोट, उसने लिखा टू गॉड ऑन एनवलप, जो बाहर लिफाफा होता है उस पर लिखा उसने, टू भगवान लिखा, to God. Put the letter inside, और पत्थर इसके अंदर डाल दिया। And still troubled went to town, और फिर जो है वो दुखी होता हुआ, चिंतित होता हुआ नगर की ओर चला गया। चिंतित होता हुआ, चिंता में था और नगर की ओर चला गया, ट्रबल चिंता करना। एट द पोस्ट ऑफिस, और पोस्ट ऑफिस में ही place the stamp, stamp and ticket, उसने एक टिकट लगाई ऑन द लेटर, पत्थर के ऊपर, and dropped it into the mail box, और उसने मेल बॉक्स में इसे डाल दिया, यानी डालना आपको पता होगा। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइप करें इसका। Who does he in the passage refer to, he किसको रेफर करता है, लिखें इसका आंसर। हाँ जी, जो आपने ऊपर पढ़ लिया ना, ही रोट, उसने लिखा, किसके लिए, ही किसके लिए यूज किया गया ये वर्ड? हाँ जी, इसका आंसर है God, Lencho. He refer to Lencho, he refers to Lencho, ये लेंचो को रेफर्स करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why did he write a letter to God, उसने भगवान को पत्र क्यों लिखा भाई, बताइए रीजन। आपने पैरा पढ़ा है, क्यों लिखा भाई? क्योंकि उसकी फसल नष्ट हो गई थी। He wrote a letter to God, हाँ वाई वाले का आंसर बिकॉज से देते हैं, तो देखिए क्वेश्चन से ही बनता है आंसर। देखिए इसमें डिड है तो डिड तो नहीं लगाएंगे, सेकंड फॉर्म लगाएंगे। राइट की सेकंड क्या होती है, रोट, सब्जेक्ट है ही, सब्जेक्ट लिख लीजिए ही रोट, फिर क्या है A Letter to God, सारा लिख लीजिए A Letter to God. Because, हाँ क्यों, क्यों लिखा, बिकॉज ही वाज श्योर, क्योंकि उसे निश्चय था, गॉड वुड हेल्प हिम, कि भगवान उसकी सहायता करेगा, इसलिए उसने पत्र लिखा। पैरे में ये आया है। How much money did he need, उसे कितने पैसों की आवश्यकता थी? हाँ जी, पैरे में पढ़ा आपने कितने पीसो लिखा है, हंड्रेड पीसोस, तो यहाँ पे आपने क्या लिखना है, हाँ जी, ही नीडेड हंड्रेड पीसेस। ये कि क्वेश्चन से ही आंसर है, यदि डिड हटाएंगे नीड की सेकंड आएगी, तो यहाँ ही नीडेड आ जाएगा, सब्जेक्ट ही है, और फिर हंड्रेड पेसोस आंसर हो जाएगा पेसो। हाँ जी, पेसो करेंसी है वहाँ की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what did he needed the money for, उसे पैसे किसके लिए चाहिए थे भाई, व्हाट ही नीडेड, हाँ पैसे क्या किस चीज़ के लिए चाहिए थे। ही नीडेड मनी, अब उससे पैसे चाहिए थे टू सो हिज फील्ड्स, अपने खेतों को अगेन दोबारा बोने के लिए, and to, and to live until the crop came, to live until the crop came, जब तक अगली फसल नहीं आ जाती, रहने के लिए, टू लिव रहने के लिए। ठीक है जी, तो ये फोर्थ क्वेश्चन। अब देखिए फिफ्थ क्वेश्चन पैसेज में से ही देखिए जी। हाँ जी, हाँ पैसेज में देखिए, वेरी गुड। वरीड वर्ड के लिए पैरे में क्या वर्ड यूज किया गया, फटाफट बताइए, टाइम हो गया। हाँ जी, वरीड के लिए जल्दी से बताइए।
हाँ जी, टाइप कर दीजिए, आता है तो इसका मीनिंग बताया भी था मैंने। हाँ जी, ट्रबल्ड, ट्रबल्ड मीन क्या होता है भाई? चिंतित होना बताया था। हाँ, नेक्स्ट है जी पुट। पुट के लिए क्या वर्ड यूज हुआ है भाई? बताया था। हाँ जी, जल्दी से टाइप करें। ड्रॉप्ड, तो दोनों वर्ड इकट्ठे ही पड़े थे, ऊपर था और एक नीचे, ड्रॉप्ड और ट्रबल्ड। तो आप आंसर भी देख सकते हो। वरिड का क्या आएगा? हाँ जी, ट्रबल्ड, ट्रबल्ड, वरिड का ट्रबल्ड और पुट का ड्रॉप्ड। हाँ जी, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। वेरी गुड, लो जी, अब ले लीजिए। हाँ जी, ठीक है जी, वेरी गुड, समझ आ गए होंगे। हाँ, थैंक्स, आपने देखा वीडियो को, और आपको और भी पैसेज इस तरह ट्राई करने चाहिए। हाँ प्लीज़, फिर मैं रिक्वेस्ट करूंगा मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने फ्रेंड से भी रिक्वेस्ट करें कि वो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। हाँ, आप शेयर करें करें वीडियो शेयर करना मैंने बताया हुआ है। हाँ, एक वीडियो मैंने डाली हुई है कि आप किस तरह वीडियो को लाइक करोगे, कमेंट्स किस तरह करोगे। आप अपना एक चैनल बना लीजिए, यूट्यूब चैनल। हाँ, और इस वीडियो को शेयर करें। हाँ, जो स्टूडेंट्स ये चाहते हैं कि हमें जो है ऑनलाइन सीधा पढ़ाया जाए तो ऑनलाइन भी मैं पढ़ाऊँगा। हाँ, उसके लिए आपको जो है इस यूट्यूब के अंदर कमेंट्स करने होंगे, सर हमें जो है ऑनलाइन पढ़ा दो। तो एक ऐप है, उस ऐप को आप डाउनलोड करोगे, उस ऐप पे मैं आपको ऑनलाइन भी पढ़ा सकता हूँ। तो आज के लिए इतना, थैंक्स वॉचिंग फॉर this.